हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार से नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम कच्चे आलू से बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसे बनाना उतना ही आसान है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप इसे सुबह या शाम के चाय के साथ आप इसे नाश्ते के लिए बनाकर तैयार कर सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन बॉक्स के लिए भी आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देर किस बात की है फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप पोहा लिया है। तो यहाँ पे आप किसी भी पोहे का यूज़ कर सकते हैं, मोटा या पतला कोई भी पोहा का यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। उसे मिक्सी में हम डाल देंगे। साथ ही मैंने यहाँ पे एक कप सूजी का यूज़ किया है, तो हम यहाँ पे सूजी भी इसी के साथ हम मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पोहा और सूजी बहुत अच्छे से ग्राइंड हो गया है। तो सूजी को हमें ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फ्रेंड्स मैं यहाँ पे पोहे के साथ इसे भी साथ में ग्राइंड कर ली हूँ ताकि बहुत अच्छे से दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएँ। उसके हम साइड में रखेंगे। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे एक कच्चा आलू लिया है, तो इसे हम यहाँ पे ग्रेट करके यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये एक बड़े साइज़ का आलू है, तो मैंने यहाँ पे एक ही आलू का यूज़ किया है। अगर आपके पास आलू छोटे हैं तो आप यहाँ पे दो आलू का यूज़ कर सकते हैं। ग्रेट करने के बाद हमें इसे बहुत अच्छे से धो लेना है, क्योंकि आलूओं में बहुत सारा स्टार्च होता है। दूसरी तरफ मैंने गैस पे पैन रखा है, थोड़ा सा इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। साथ ही एक चम्मच जीरा ऐड कर दिया है, पिंच ऑफ हींग ऐड कर देंगे और यहाँ पे डेढ़ कप हम पानी ऐड कर देंगे। स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर देंगे। उसके बाद आप चाहो तो इसमें कुछ भी फ्लेवर भी ऐड कर सकते हो। फ्रेंड्स मैं इसमें बहुत ज़्यादा फ्लेवर इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ। और उसके बाद ये जो आलू है, कच्चा आलू हम इसमें ऐड कर देंगे, जो हमने ग्रेट करके रखा है धोकर, वो हमें इसमें डाल देती हूँ। और यहाँ पे इसके साथ डालने के बाद हम इसे एक से दो मिनट तक इसे हम कुक कर लेंगे। तो जैसे ही पानी में उबाल आने लगेगा, मैं यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पत्ती ऐड कर दूँगी और यहाँ पे आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स लिया है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसमें ऐड कर सकते हो, अदरवाइज से आप प्लेन भी बनाकर तैयार कर सकते हैं बिना यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाले हुए। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने सूजी और पोहे को ग्राइंड करके रखा था वो हम इस पानी में ऐड कर देंगे और एकदम डो जैसा हमें इसे बनाकर तैयार करना है। तो थोड़ा-थोड़ा हम इसमें डालेंगे और इसे हम मिक्स करते जाएंगे। थोड़े ही टाइम में ये बिल्कुल ड्राई हो जाएगा, क्योंकि सूजी और जो और पोहा है फ्रेंड्स पानी को बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेता है। और इस तरह से मिक्स करते हुए हमें इसे डो जैसा बनाकर तैयार कर लेना है। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे बंद कर देंगे और आप देख सकते हो बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। इसे हम साइड में निकाल लेंगे ताकि ये अच्छे से ठंडी हो जाए और उसके बाद हम यहाँ पे अपना रेसिपी बनाना शुरू करेंगे। तो ये मिक्सचर हमारा तैयार हो गया है। मैं थोड़ा सा इसे फैला दूंगी।
ताकि वो जल्दी से ठंडा हो जाए। दूसरी हम तैयारी कर लेते हैं। तो जिस बर्तन में मैं इसे स्टीम करूँगी उसे हम हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे हल्का सा ऑयल से मैंने ग्रीस कर लिया है और यहाँ पे ये जो मैंने डो बना के रखा था वो अब थोड़ा सा ठंडा हो गया है। तो बिल्कुल इसे मसल मसल कर हम चिकना बनाकर तैयार कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा हम इस तरह से ले लेंगे और यहाँ पे एक छोटे छोटे बॉल्स हम बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इसे जिस भी शेप में चाहो आप यहाँ पे बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इस तरह का शेप बना रही हूँ। तो हमें इसे बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, हम इसे बिल्कुल छोटा-छोटा बनाकर तैयार करेंगे। और जिसमें मैंने ऑयल से ग्रीस करके रखा था जिस बर्तन में, उसमें हम डाल देंगे और इसके बाद इसे हम स्टीम कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे सूजी और पोहा ऑलरेडी पहले से ही पका हुआ है, तो हमें इसे बहुत ज़्यादा स्टीम नहीं करना है। बस इस, हम ये इसे दो से तीन मिनट ही स्टीम करना है और उसके बाद यहाँ पे हम स्टीम कर लेंगे। तो यहाँ पे ये जो हमारा नाश्ता है स्टीम हो गया, इसे हम साइड में रखेंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा तड़का लगाएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे पैन रखा है। थोड़ा थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल के गर्म होने पर यहाँ पे जीरा और यहाँ पे बाल बिल्कुल बारीक कटा हुआ अदरक मैंने ऐड किया है। पिंच ऑफ हींग ऐड कर देंगे और इसे गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप चाहो तो इसमें मिर्ची और प्याज भी ऐड कर सकते हो। मैंने ये बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इसमें मिर्ची वगैरह ऐड नहीं किया है। साथ ही मैं यहाँ पे आधा चम्मच के करीब बेसन ऐड कर दूंगी और इसे हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पे मैगी मसाले का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैगी मसाला बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो फ्रेंड्स, मसाले हमारे जले नहीं, हमें इसे थोड़ा सा डालने के बाद मैगी मसाला मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी और इसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चाट मसाला यूज़ किया है, जिससे थोड़ा सा चटपटा फ्लेवर आएगा। और उसके बाद फ्रेंड्स, जो मैंने नाश्ता को स्टीम करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बेसन डालने से जो हमारे मसाले हैं वो हमारे नाश्ते के ऊपर बहुत अच्छे से कोट हो जाएंगे। तो ये आप ये स्टेप आप ज़रूर करें, आप इसमें बेसन ज़रूर ऐड करें, जिससे हमारे नाश्ते के ऊपर एक अच्छी सी कोटिंग आ जाएगी और हमारा नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी और चटपटा बन के तैयार होगा। लास्ट में मैं यहाँ पे धनिया ऐड, पत्ती ऐड कर दूंगी और इसके बाद इसे मिक्स कर दूंगी और ये हमारा नाश्ता बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। और आप देख सकते हो बहुत अच्छा सा इसके ऊपर मसालों की कोटिंग आ गई है। तो फ्रेंड्स, आप इसमें कोई भी मसाले अपने पसंद के अनुसार ऐड कर सकते हो। आप यहाँ पे लाल मिर्ची का पाउडर वगैरह यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं ये बच्चों के लिए बना रही हूँ इसलिए मैंने यहाँ पे स्पाइसेस कम यूज़ किया है। और आप देख सकते हो हमारा जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, आप इसे सुबह में नाश्ते में या फिर शाम के चाय के साथ भी आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे बनाकर दे सकते हो। बहुत ही ज़्यादा चटपटी टेस्टी सी बनके तैयार होती है। खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। अंदर से ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं और ये बहुत ही कम तेल का नाश्ता है, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो में ज़रा भी कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से हमने यहाँ पे बना लिया है और इसे सर्व कर लिया। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में। Okay, bye and take care friends.